वेलकम तू एनके क्लासेस यह हमारा प्रिंसिपल प्लेंड एंड प्रिंसिपल इस्ट्रेस का सेकेंड वीडियो है गाईज पिछले वीडियो में हमने प्रिंसिपल प्लेंड का इंट्रोडेक्शन बढ़ा था कि प्रिंसिपल प्लेंड क्या होता है principal stresses क्या होती है और उसमें हमने principal stress determine करने की method देखी थी कि दो method होती है एक होती है analytical और एक होती है graphical हमने analytical method से चालू किया था analytical method में हमने एक block consider करा था और उस पे हमने stresses लगाई थी और वहां पर हमारी जो share stress थी वो 0 थी जब share stress आपकी zero होती है तो उस plan को हम principal plan बोलते हैं और वहाँ पे जो stresses होती है उन stresses को हम principal stresses बोलते हैं तो आपके दो लोग हो सकते हैं या दो बार हो सकते हैं पहले बार में आपकी share stress zero होती है तो जो stresses वहाँ पे develop होती है उनको हम principal stress बोलते हैं और दूसरा आपका case हो सकता है जहाँ पर आपकी shear stress हो मतला वहाँ पर shear stress 0 नहीं हो तो अब ऐसे block को हम क्या बोलते हैं other than principal plane और वहाँ पर जो stresses होती है वो normal stresses होती है तो हम उसको sigma x और sigma y से denote करते हैं और principal stresses को हम sigma 1 and sigma 2 से denote करते हैं तो यह अलग-अलग है sigma 1 and sigma 2 जो होती है वो आपकी principal stresses होती है और उनसे जो अलग stresses है उनको हम काई से denote करते हैं sigma x and sigma y से सो यह अलग-अलग होती है sigma x और sigma 1 सेम नहीं है sigma 1 जो है वो major या minor principal stresses होती है और यहाँ पर जो sigma x है वो other than principal stress है तो यह हमको समझना बहुत ज़रूरी है यह तो बहुत confusion create हो जाता है जब भी हम formula use करते हैं तब सो यही पर हम इसको समझ लेंगे ताकि आगे हमको sigma 1 और sigma x में कोई भी confusion नहीं हो तो एक बार वापी से repeat कर देता हूं दो case होते हैं पहले case में आपका shear stress 0 होता है और दूसरे case में आपका shear stress 0 नहीं होता है जब भी आपका shear stress 0 होगा तो वो principal plane होता है और वहाँ पे जो stresses होती है वो principal stresses होती है अब जो principal stresses है उनको हम sigma 1 और sigma 2 से denote करते हैं अब जो आपकी दूसरा जो case है हमारा जिसमें आपका shear stress 0 नहीं है तो वहाँ पे जो stresses होगी उनको हम sigma x and sigma y से denote करते हैं तो वो simple है दो case है एक case में shear stress 0 है दूसरे case में shear stress 0 नहीं है तो जब हम हमने पहला case पढ़ा था इसका पिछले वीडियो में तब हमने shear stress को कितना रखा था guys 0 रखा था तो वहाँ पे जो हमने stresses ली थी वो हमने ली थी sigma 1 and sigma 2 इसलिए हमने वहाँ पे sigma 1 and sigma 2 लिया था क्योंकि वहाँ पे shear stress आपका कितना था guys 0 था और उसकी वज़े से हमने normal और tangential stress find किती है इस case में भी हम normal and shear stress या tangential stress find करेंगे और यहाँ पे हम किसको consider करेंगे shear stress को consider करेंगे क्योंकि यह हमारा second case है और यहाँ पे shear stress 0 नहीं है तो चलिए देखते हैं आज का case a member subjected to direct stresses in two perpendicular directions means x and sigma x and sigma y and simple shear stress means tau तो यहाँ पे आपका tau लग चुका है तो tau लगने के साबसे यह कुंचा case हो जाता है हमारा second case हो जाता है तो इस case के लिए हम क्या find करेंगे sigma n and sigma t चलिए so हमने एक plane ले लिया fc जिस पे हम क्या निकालेंगे normal stress and tangential stress so fc पे यह आपका normal plane हो गया और इस पे जो stress आईगी वह कुंची हो जाएगी normal stress और जो along the plane है वह कुंची हो जाएगी आपकी tangential stress so सबसे पहले हम normal stress on section fc देखते हैं तो उसके लिए हमारा formula क्या हो जाएगा देख लिए इतना बड़ा formula है sigma x plus sigma y by 2 plus sigma x minus sigma y by 2 into cos 2 theta तो यह तो हमारा किस case में था जब आपका shear stress 0 तब उस case में था plus इसमें क्या जाएगा tau sin 2 theta तो जब आप tau 0 होगा तो वही जो हमने first case के लिए पढ़ा था वो हमारे normal stress आ जाएगी पर यहां पर tau 0 नहीं है तो उसके जो effect होगा वो कितना होगा plus tau sin 2 theta यह हमारी कौन सी आगी normal stress आगे हम tangential stress यह shear stress देखते हैं कौन कहाँ पर कौन section FC so जो आपके tangential है वो कितनी हो जाएगी sigma x minus sigma y by 2 into sin 2 theta यह कब जब आपका जो tau 0 था अब यहाँ पर tau है तो उसको भी हम consider करेंगे तो वो हो जाएगा sigma x minus sigma y by 2 into sin 2 theta minus tau cos 2 theta तो यह आपका कब होगा जब हम tau consider करते हैं तो यह हमारी normal और tangential stress निकल गई अब अगर आपको निकालना है कि हम कितने angle पे theta लें कि आपका जो plane है वो principal plane हो जाएगा तो हमको पता है एक चीज कि जो principal plane होता है उस पर जो आपका shear stress है वो 0 होता है तो अगर उस plane पर shear stress 0 होगा तो वो plane कौन सा हो जाएगा principal plane और उस पर जो stresses आएगी वो stresses कौन से हो जाएगी principal stresses तो हम वो निकालने की कोशिश करते है तो हमको एक चीज़ पता है कि जो principal plane होता है the plane on which shear stress is 0 are known as principal plane तो यहाँ पर आपका shear stress कितना होता है गैस 0 होता है तो हम shear stress की value निकाल चुके इसको अगर हम 0 put कर देंगे तो हमारा पास जो plane है वो कौन सा जाएगा तो cos theta, tau cos theta अब sin theta by cos theta लिख देंगे और 2 को इदर ले जाएगे तो यहाँ जाएगा 2 tau divided by sigma x minus sigma y अब जो sin 2 theta by cos theta है इसको अगर हम क्या लिख सकते है 10 2 theta तो इसको हम क्या लिख देंगे guys 10 2 theta तो उसको हमने लिख दिया 10 2 theta is equals to 2 tau divided by sigma x minus sigma y गया तो आप sin 2 theta and cos 2 theta भी find कर सकते है अब जब हम तो देखे यह आपका क्या होझाता है? perpendicular यह आपका क्या होझाता है? base, अब आप क्या निकालेंगे hypotenuse आप hypotenuse निकालेंगे sin 2 theta क्या होता है? आपका perpendicular by hypotenuse और यह क्या होता है? base upon hypotenuse बट जब आप hypotenuse निकालेंगे तो वहाँ पे आप plus minus consider करेंगे क्योंकि वो under root होके निकलेगा तो आप एक बार plus लेंगे एक बार minus लेंगे तो जब हम नॉर्मल सिग्मा एन में इसकी sin to theta और cos to theta की value put करेंगे तो हमारे पास दो stresses आईगी जब हम सिग्मा एन में sin to theta और cos to theta की value put करेंगे तो एक बार hypotenuse plus sign के साथ लेंगे एक बार hypotenuse minus sign के लिए लेंगे तो जब हम ऐसा करेंगे तो सिग्मा एन के हमाँ पर दो value आईगी तो एक को हम put करेंगे sigma 1 और दूसरे को हम लिखेंगे sigma 2 क्योंकि यह हमारी क्या होगी principal stresses है क्योंकि हम उस plane पर find कर रहे है जहापे आपका share stress 0 है और हमको पता है कि जहापे आपका share stress 0 होता है वो आपका principal plane होता है और वहाँ पर जो stresses होती है वो principal stresses होती है तो यहाँ पर जब हम normal stress में sin to theta और cos to theta की value पूट करेंगे guys, तो हमारे पास दो वेल्यू आएगी, तो एक वेल्यू होगी sigma 1 और एक होगी sigma 2, अब जो ज़्यादा होगी उसको हम बोलेंगे measure principle stress और जो कम आएगी, उसको हम बोलेंगे minor principle stress, तो जब हम वेल्यू पूट करके निकालेंगे तो sigma 1 हमारे पास कितना जाएगा sigma x plus sigma y by 2 plus under root sigma x minus sigma y by 2 का whole square plus tau xy whole square sigma 2 हमारे पास कितना जाएगा sigma x plus sigma y by 2 minus under root sigma x minus sigma y by 2 का whole square plus tau square अगर आपको निकालना हैगी maximum shear stress कितना आ सकता है जिस plane पे हम है तो वहाँ पर आपको पता है कि sigma 1 minus sigma y2 होता है हम यह पेले निकाल चुके तो अब हम क्या कर सकते हैं कि sigma 1 और sigma 2 की value put कर सकते हैं तो यह हमारे पास ताउट चुआपका shear stress है वो maximum आ जाएगा तो यह तीन formula guys बहुत important है maximum principal stress, minor principal stress and maximum shear stress तो तीनो formula देख लेते हैं वापीस से sigma x plus sigma y by 2 plus under root sigma x minus sigma y by 2 का whole square plus tau square तो यह हमारा कौन सा हो जाता है major principal stress sigma 2 देखते है sigma x plus sigma y by 2 minus under root sigma x minus sigma y by 2 का whole square plus tau square यह हमारा क्या हो जाता है minor principal stress और जब हम उनको minus करते हैं क्योंकि हम पेले भी देख चुके है कि हमारा maximum shear stress वो क्या होता है sigma 1 minus sigma 2 by 2 तो हम इन दोनों की value put कर सकते हैं तो जब value put करेंगे तो हमारा पास finally आजाएगा 1 by 2 under root sigma 1 minus sigma 2 by whole square plus 4 tau square तो आज हमने देखा कि जो आपका shear stress है वो अगर 0 नहीं होता है तो उस case में आपका normal और tangential stress कैसे निकलता है तो उसके हमने formula देख लिए है अब अगर आपका shear stress जो tangential stress हमने निकाला है वो 0 हो जाता है उस plane पे तो वो आपका कौन सा plane हो जाएगा principal plane हो जाएगा और जो principal plane पे stresses डेवलफ होती है वो कौन से हो जाएगी principal stresses तो हम वो भी find कर सकते है जो हमने angle निकाला है वो उसकी जो value आईगी sine to theta और cost to theta की वो हम normal stress में डाल देंगे तो जब हम उसमें put करेंगे तो हम आपका 2 stresses निकल के आईगी एक को measure नाम देते है एक को minor नाम देते है तो इस तरीके से हम measure और minor भी निकाल सकते है चलिए इसके numericals पर लिए ताकि आपको और अच्छे से समझ में आ जाए तो first numerical देखिए at a point within a body subjected to two mutually perpendicular directions the stresses are 80 newton per mm square and 40 newton per mm square तो आपको 2 stresses दे रखिए mutually perpendicular direction में एक है आपकी 80 newton per mm square वो दूसरी है 40 newton per mm square and shear stress is 60 newton per mm square अब guys यही से हमको समझ में आ जाएगा जब भी आपको question में shear stress given रहे means यह हमारा second case है और जो हमने normal और shear stress के formula find करें tangential stress के हमको वो put करने तो यहाँ से हम समझ सकते कि अगर question में shear stress given है तो वो हमारा कौन सा case हो जाएगा second case हो जाएगा जो कि हमने आज पढ़ा है determine normal stress shear stress and resultant stress on an oblique plane inclined at an angle 45 degree with the axis of minor stress तो गाईज आपका ठीटा कितना दे रखा है 45 degree दे रखा है तो 45 degree पे हम क्या find कर लेंगे normal stress shear stress और resultant stress तो चले गाईज हम देखते कि normal stress shear stress कितनी आईगी तो सबसे पहले हम given देख लेते है तो आपको sigma x कितना given है 80 newton per mm square sigma y आपका कितना given है 40 newton per mm square tau आपका गी कितना given है 60 newton per mm square and theta आपका कितना given है 45 degree अब यह minor से given है तो हम theta यह उसको लेंगे तो सबसे पहले normal stress का formula क्या हो जाएगा sigma x plus sigma y by 2 plus sigma x minus sigma y by 2 into cos to theta plus tau sin to theta अब यहाँ पर आपके पास sigma x की value है sigma y की value है तो अब हम put कर देंगे 80 plus 40 by 2 plus 80 minus 40 by 2 into cos 2 into theta आपको कितना given है 45 degree तो वह हमने put कर दिया plus tau आपको कितना given है 60 so 60 sin 2 into 45 solve करेंगे यह 60 आजाएगा यह 20 cos 90 कितना होता है 0 plus 60 sin 90 कितना होब 1 तो वह put करा तो हमारा sigma n कितना गिया गया गया 120 newton पर मैं में स्केव second हमारा पास tangential stress so tangential stress का पॉर्मूला क्या है sigma t is equal to sigma x minus sigma y by 2 sin 2 theta minus tau cos 2 theta अब sigma x 40 है sigma 1 sigma x 80 है sigma y 40 है so value put करी sin 2 into 45 minus tau आपके पास 60 है cos 2 into 45 so यह 20 into 1 आगिया cos 90 0 होता है so sigma t कितना आगिया हमारा पास 20 newton पर mm square अब आपको resultant भी find करनी है so resultant क्या होती है under root sigma t का square plus sigma n का square so sigma t आपके पास कितना given है 20 sigma n आपके पास कितना given है 120 so value put करेंगे तो आपके पास finally जो resultant है वो कितना आजाएगा 121.655 newton पर mm square so इस तरीके से जब भी आपको tau given रहता है question में तो हम जो normal और tangential और resultant इस तरीके से find करते हैं आपको यह यह formula use करने है अब हमने जो second जो हमारा case में पढ़ा है principal stresses उसका भी हम एक numerical देख लेते हैं ताकि आपको और अच्छे से समझ में आ सकते तो जलिए उसका एक numerical ले लेते हैं a rectangular block of material is subjected to a tensile stress of 110 Nm2 on one plane and a tensile stress of 47 Nm2 on another plane shear stress is given as 63 Nm2 fine magnitude of principal stresses and maximum shear stresses तो हम को क्या क्या निकालना है guys principal stresses निकालना है और shear stress निकालना है तो सबसे पहले हम given लिख लेते हैं sigma x कितना given है हम आ पास 110 and sigma y हम आ पास कितना given है 47 tau आपके पास कितना given है 63 Nm2 now major principal stresses कितना हो जाएगा sigma 1 is equals to sigma x plus sigma y by 2 plus under root sigma x minus sigma y by 2 plus tau is square sigma x की value है 110 sigma y की value है 47 put करेंगे यहां पर भी put करेंगे tau की value कितनी given है 63 so सारी values जो है वो हमने put कर दी अब आपके पास इसका answer आ जाएगा 78.5 और यह जो है इसका answer आ जाएगा आपके पास 70.436 तो यह हम निकाल लेंगे जब हम plus करेंगे तो finally हम आ पास कितना जाएगा 148.936 तो यह हमारा क्या है major principal stress sigma 1 एसे हम minor निकाल लेंगे minor में हम आपास यह plus क्या हो जाता है minus तो सिब हम यहां पर plus की जगे क्या लिख देंगे minus तो हमारा answer निकल जाएगा so जो minor principal stress है उसका formula क्या होता है गाईज sigma 2 is equal sigma x plus sigma y by 2 minus under root sigma x minus sigma y by 2 plus tau square so जैसे कि आपने देखा कि यहां पर आपका 78.5 आगया यह आपका minus 70.436 आगया तो यह हम direct solve कल सकते हैं तो यह हमारा पास आगया 8.064 तो यह हमारा पास किया minor principal stress यह हमारा पास क्या है guys minor principal stress अब नाव लास्ट है maximum shear stress तो maximum shear stress का formula क्या होता है 1 by 2 under root sigma x minus sigma y का holy square plus 4 tau square value put करेंगे guys तो यह आजाएगा 1 by 2 under root 110 minus 47 का holy square plus 4 into 63 का square solve करेंगे तो यह हमारा पास कितना आजाएगा 70.436 newton per mm square अब हम इसको direct भी solve कर सकते guys sigma 1 minus sigma 2 by 2 तो sigma 1 हम निकाल चुके हैं कितना है 148.936 sigma 2 हम निकाल चुके हैं 8.064 divided by 2 करेंगे तो answer आपका same ही आएगा 70 point